Hello students and parents, myself Dr. Gaurav Gupta and I welcome you all on the behalf of Resonance Adventure Private Limited. Today we are here for the orientation cum academic guidance session for the 12th class student. हम आज यहाँ पर हैं एक उस सेशन के लिए जिसमें हम आपको गाइड करेंगे कि अगर आपका टारगेट NEET 2023 है तो इस ईयर को आपको बेस्ट यूटिलाइज किस तरीके से करना है और किस तरीके से आप एक एडवांस कोर्स को फॉलो करते हुए, परस्यू करते हुए अपने NEET एग्जाम को क्रैक कर सकते हैं। तो एज वी ऑल नो, जैसा कि आप सब जानते हैं कि अगर हम किसी भी एम को टारगेट के लिए एम कर रहे हैं, हम किसी भी मंजिल के लिए एम कर रहे हैं, तो उसके लिए सबसे पहले जो जरूरी है वो है परसिवियरेंस। आपका एक दृढ़ता, एक संकल्प होनी चाहिए। तो इसीलिए जो आपके लिए कोर्स, कोर्स डिजाइन किया गया है, द कोर्स नेम इज संकल्प। तो इसी वीडियो में हम आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे कि एक्चुअली ये कोर्स क्या है और किस तरीके से आपको एकेडमिक्स ऑफर करता है। इस वीडियो में आगे चलते हैं और बात करते हैं कि ये कोर्स आपको क्या-क्या एकेडमिक्स ऑफर करता है। तो यहाँ हम देख पा रहे हैं कोर्स डिटेल। तो हम बात करते हैं ये टारगेट कोर्स किसके लिए है, तो ये है फॉर NEET 2023। इसमें जो एनरोल होने वाले स्टूडेंट्स होंगे वो स्टूडेंट्स हैं जो 11th से 12th में प्रमोट हुए हैं। दैट मीन्स जो अभी इस सेशन में क्लास 12th में पढ़ने वाले हैं। कोर्स नेम जैसा हमने बात की, आपको टारगेट करते हुए the course name is Sankalp and इसका कोड रहने वाला है एमपी कोड। अब बात करते हैं इस कोर्स में आपको जो एकेडमिक फीचर मिलेंगे, दैट मींस इस कोर्स में आपको कैसे पढ़ाया जाएगा और किस तरीके से आप पढ़ाई करेंगे, इस बारे में हम आगे बात करते हैं। तो here you are looking at the course features. तो ये जो कोर्स आपका स्टार्ट होगा, इस कोर्स में हम स्टार्ट करेंगे आपके 12th के सिलेबस से। बट उससे पहले अगर हम ये मान लेते हैं कि 11th में मे बी हमारी प्रिपरेशन में कुछ एरर रह गई थी या कुछ लैग्स रह गए थे, तो जो अगर आपके 11th के कुछ वीक टॉपिक्स हैं, हम उनको स्टार्टिंग में आपका बेस बिल्डअप करते हुए स्टार्ट करेंगे। तो हम ऐसा कह सकते हैं कि हम स्टार्ट करेंगे 11th के वीक टॉपिक से, देन हम, अ, इनिशिएट करेंगे 12th को और कंप्लीट सिलेबस खत्म करेंगे। और पैरेलली हम टारगेट करेंगे, बिकॉज आपको बोर्ड भी देना है, तो हम टारगेट करेंगे कि हम बोर्ड के लिए इस 12th सिलेबस को कैसे प्रिपेयर करेंगे। तो आपका बोर्ड की प्रिपरेशन इसमें इंक्लूड होती है और बोर्ड के अलावा ट्वेल्थ, ट्वेल्थ के बाद पूरी 11th का revision for the purpose of NEET हम इसमें आगे करने वाले हैं। आपका जो क्लासेस कमेंस होती हैं ऑन एन एवरेज, अ, आपकी डेली 3 क्लासेस रहती हैं। फ्रीक्वेंसी वेरी कर सकती है, वो कभी 4 हो जाती हैं, कभी 2 हो जाती है, पर ऑन एन एवरेज आपकी वीक में 18 टू 20 क्लासेस होती हैं। और जो पर लेक्चर ड्यूरेशन रहता है दैट विल बी फॉर 1.5 आवर्स। तो इस, अ, 1.5 घंटे के सेशन में ऑन एन एवरेज, अ, 45 मिनट्स आपको नया टॉपिक या थ्योरी पढ़ाई जाती है और 45 मिनट्स के आसपास डिस्कशन रहता है। अब ये चीज़ें वेरी कर जाती हैं कि अगर सपोज कल आपका टेस्ट हुआ है और आज हम डिस्कशन पे ज़्यादा टाइम दे देंगे, अगर हम मिड वीक में हैं तो हम थ्योरी पे थोड़ा ज़्यादा टाइम दे देंगे, बट आपका जो क्लास ड्यूरेशन रहता है वो रहता है 1.5 आवर पर लेक्चर।
ये जो सेम बैच है, जो सेम कोर्स है, आपके लिए दो फेजेस में स्टार्ट होने वाला है। एक फेज जैसा आप देख सकते हैं ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है, जो कि स्टार्ट हुआ था फर्स्ट फरवरी से एंड जो करंटली रनिंग कोर्स है। एंड जो उसका दूसरा फेज आपके लिए स्टार्ट होने वाला है वो स्टार्ट होने वाला है फोर्थ अप्रैल से। एंड वी आर एमिंग कि जिसकी टेंटेटिव एंड डेट रहेगी वो रहेगी एंड ऑफ द दिसंबर या इस साल के एंड में जो आपका कोर्स है। ट्राई पॉसिबली हम ये करते हैं कि दिवाली अराउंड आपका सिलेबस खत्म हो जाए मेजर मेजर, बट ये रहता है पूरे पूरी कोशिश कि इस सेशन में जो आपका सिलेबस है अप्रॉक्सीमेटली दिसंबर एंड में या थर्ड वीक में आपका वाइंड अप हो जाए, सो that हमें बोर्ड की प्रिपरेशन के लिए और उसके बाद प्रॉपर एक या दो रिवीजन के लिए हमें टाइम मिल सके। इस कोर्स की फर्दर डिटेल के लिए कि हम अकेडमिक्स में और किस तरीके से काम करना चाहते हैं, इसके माइनर ब्रेकडाउन के लिए, माइक्रो लेवल ब्रेकडाउन के लिए कि क्या-क्या इसमें आपके लिए फीचर किया जाएगा, किस तरीके से असेसमेंट किया जाएगा, मैं इनवाइट करना चाहूँगा जो आपको गाइड करेंगे Praveen Gupta सर, जो कि PG Sir है, physics faculty and the coordinator of medical division. तो sir I welcome you.
Hello students and my dear, uh, my dear students and respected, uh, parents. Thanks to Dr. Gaurav sir and, uh, Gaurav sir ने काफ़ी फीचर्स इसके बताए हैं, उन्हीं के आगे मैं इसको कंटिन्यू करता हूं। और सबसे पहले मैं सभी पेरेंट्स को और स्टूडेंट्स को थैंक्स, uh, करना चाहता हूं जिन्होंने हमारे ऊपर विश्वास किया, रेजोनेंस के सिस्टम पर, रेजोनेंस के फैकल्टी मेंबर्स पर अपना विश्वास किया और इलेवेंथ क्लास में हमारी मेथोडोलॉजी को उन्होंने एक्सेप्ट किया और हमें विश्वास जगाया। और हम, मैं यहाँ पर विश्वास दिलाता हूँ कि हम जो, जो आपने हम पर विश्वास किया है उस पर हम पूरी तरह से अच्छी तरह से उस विश्वास को कायम रखेंगे और बच्चे के रिजल्ट्स के लिए हम पूरी जी जान लगा देंगे, हमारे फैकल्टी मेंबर्स वगैरह। अब हमें यहाँ पर आप लोग सब लोग अच्छी तरह से परिचित है हमारी मेथोडोलॉजी पढ़ाने की क्या है, जो हमने पिछले एक साल में देखा है। हमने जो भी क्लासेज अपनी रखी है वह हाइब्रिड मोड में रखी है अभी कोरोना के पैंडेमिक के कारण। ये आप जानते ही हैं कि स्टूडेंट्स को जैसा हमने, अ, किया है कि ऑफलाइन भी अटेंड कर सकता है, ऑनलाइन भी अटेंड कर सकता है। जो हमारा टेस्टिंग के मेथोडोलॉजी है, टेस्ट हैं, वो भी दोनों तरीके से बच्चा दे सकता है। और इसी को हम सेशन 2022 एंड 2023 में कंटिन्यू करेंगे। अब हमें आपको पता ही है कि क्लासेस जो है वन आवर थर्टी मिनट्स की होती है एक क्लास, और उसमें जनरली जो हम डिस्कशन करते हैं कि पहले 45 मिनट्स, मैं फिजिक्स पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूं क्योंकि फिजिक्स में डिस्कशन बहुत होता है, बच्चों को थोड़ी प्रॉब्लम ज़्यादा आती है न्यूमेरिकल पार्ट्स में, तो 45 मिनट्स डिस्कशन क्लास होती है और उसके बाद 45 मिनट्स की थ्योरी क्लास होती है इन एन एवरेज। तो ये हमारी क्लास का, और उसमें हम बेसिकली रेजोनेंस की जो मेथोडोलॉजी है उसमें एक सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट टास्क है कि जो भी हम आज पढ़ाते हैं उससे रिलेटेड जो आप अपने मॉड्यूल में क्वेश्चन आंसर कर सकते हैं वो क्वेश्चन टीचर आपको नोट करा देता है और उन क्वेश्चन को आप अगली क्लास में आकर पूछ सकते हैं। तो आपके जो डाउट्स हैं, आपके जो भी प्रॉब्लम्स क्रिएट होती है ना, वो एकोमोडेट नहीं होती। अगर प्रॉब्लम एकोमोडेट हो जाती है एक ट्वेंटी क्लास के बाद जब चैप्टर ख़त्म होता है, उसके बाद अगर डिस्कशन होता है तो बच्चा उसको कॉप अप नहीं कर पाता। तो ये एक बहुत अच्छी मेथोडोलॉजी है। दूसरी चीज़ आपने देखा होगा कि हर अल्टरनेट संडे अपने टेस्ट होते हैं, C T P T. C T का मतलब जो है क्यूमुलेटिव टेस्ट है एंड पार्ट टेस्ट पीटी का मतलब है। पार्ट टेस्ट में बेसिकली सिलेबस जो है कम आता है और जो सीटी है उसमें सिलेबस वाइड होता है, ताकि पुराने जो भी चीज़ें हमने पढ़ ली है थ्री मंथ फोर मंथ पहले हमने जो पढ़ ली है उनका आप रिवीजन कर सकें। तो ये हमारे यहाँ पर एक बहुत अच्छी चीज़ है। इसके अलावा जो अपने प्रैक्टिस के लिए हैं, हमारे पास एक शीट है जिसको आप मॉड्यूल भी कह सकते हैं, एक डीपीपीज है, ये अपने पास रहते हैं, थ्योरी नोट्स रहते हैं। शीट में भी कंटेंट्स रहते हैं, थ्योरी कंटेंट्स, पूरा थ्योरी होती है, एक्सरसाइज होती है, ये सब आप जानते ही हैं। फिजिक्स पॉइंट ऑफ व्यू से अगर बात करें तो फिजिक्स में हमने एक्सरसाइज वन में बहुत सारे क्वेश्चन रख रखे हैं प्रैक्टिस के लिए, क्योंकि डेफिनेटली जब NEET में फिफ्टी क्वेश्चन फिजिक्स के आते हैं तो उसके रेशो में हमें क्वेश्चन रखने होते हैं कि बच्चे को बहुत अच्छी प्रैक्टिस करा सकें। और हम ये जानते हैं कि यहाँ पर टू हंड्रेड क्वेश्चंस हमारे पास होते हैं जो हमें थ्री आवर्स में देखने होते हैं, उनमें से वन एटी क्वेश्चंस हमें अटेम्प्ट करने होते हैं। तो एक बहुत बड़ा टास्क होता है, उसी ड्यूरेशन में हमें ओमार शीट फिल करनी होती है। तो हमें अपनी स्पीड को बहुत फास्ट करना होता है विद एक्यूरेसी। मेन इंपॉर्टेंट चीज़ है एक्यूरेसी। तो उस पर काम करने के लिए हमारी प्रैक्टिस बहुत अच्छी होनी चाहिए। इसी पॉइंट ऑफ व्यू से हमने जो क्वेश्चंस हैं वो बहुत ज़्यादा अपनी शीटों में रख रखे हैं। लेकिन फिर भी अगर कोई स्टूडेंट उसको नहीं कर पाता है तो इससे घबराने की ज़रूरत नहीं है। जैसे फिजिक्स में अगर बात करूं तो आप एक्सरसाइज वन कर लें और एक्सरसाइज थर्ड का पार्ट वन कर लें तो वो अपने आप में मोर देन सफिशिएंट है। अगर कोई स्टूडेंट एक्सरसाइज टू या एक्सरसाइज थर्ड का पार्ट सेकंड नहीं कर पा रहा है तो उसके लिए टेंशन करने की ज़रूरत नहीं है। हमें अपनी पढ़ाई में जो भी काम हमें टीचर देता है आज के दिन, उसको आज ही कंप्लीट करना है, उसको अगले दिन के लिए पेंडिंग नहीं छोड़ना। ये अपना एक नियम बना लो। और जब भी आप क्वेश्चन करने बैठो ना तो एक चीज़ ध्यान रखना बच्चों कि किसी भी क्वेश्चन में दो या तीन मिनट से ज़्यादा नहीं देना है। अगर दो तीन मिनट में वो सॉल्व हो जाता है तो ठीक है, नहीं तो उसको ड्रॉप कर दो और नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ जाओ। ये मान के चलना है कि क्वेश्चन हमें टीचर से पूछना है, क्योंकि इससे ज़्यादा टाइम हमारे पास किसी भी क्वेश्चन को देने के लिए नहीं है, ना एग्ज़ाम में ना घर पर। अब हमें पढ़ाई कैसे करनी चाहिए, मेन पर्पस, क्योंकि इन सब चीज़ों को मैं यहाँ डिस्कस नहीं करना चाहता कि हमारी मेथोडोलॉजी रेजोनेंस की क्या है, ये आप सब अच्छी तरह से जानते हैं। पिछले एक ईयर से आप यहाँ पर पढ़ रहे हैं तो मेथोडोलॉजी हमारी बिल्कुल सेम है वही, और वही नेक्स्ट ईयर भी रहेगी। तो मैं एक पॉइंट यहाँ आपसे डिस्कस करना चाहता हूँ। आज हमारे सामने पेरेंट्स भी हैं जो इस वीडियो को देखेंगे, हालांकि ये लाइव नहीं है सेशन, ये रिकॉर्डेड सेक्शन है। और डेफिनेटली ये हमारी एक मजबूरी कह लो पेंडेमिक के कारण कि हम फिजिकली आप दो लोगों से इंटरेक्ट नहीं हो रहे, नहीं तो हमेशा फिजिकली इंटरेक्ट होते थे, बट इस साल, और ये एक हमारे लिए एडवांटेज भी है कि जब फिजिकली इंटरेक्ट होते हैं तो स्टूडेंट आ जाते हैं, कुछ स्टूडेंट के पेरेंट्स हमसे डिस्कस नहीं कर पाते। तो अब इसमें क्या होगा, आपके पास रिकॉर्डेड लेक्चर, रिकॉर्डेड यहाँ पर वीडियो होगा, जब भी पेरेंट्स को टाइम होगा, स्टूडेंट को टाइम होगा, इस वीडियो को रेफ़र कर सकते हैं, वो अपनी सुविधा से इस वीडियो को देख सकते हैं। तो ये एक पेंडेमिक का एडवांटेज अपन कह लें, और हमें जो भी सिचुएशन हमारे सामने होना, हमेशा लाइफ में उस सिचुएशन को हमें एडवांटेज के रूप में लेना चाहिए, चाहे कितनी भी बड़ी प्रॉब्लम हो। तो ये चीज़ ध्यान रखें कि जैसे एक कुछ गाने की लाइनें मुझे इसी तरह से याद आ रही है कि बर्बादियों का शोक मनाना फिजूल था, फिजूल था, बर्बादियों का जश्न में मनाता चला गया। तो बिल्कुल ये लाइनें उस पर फिट बैठती है कि हमारे पास जो भी वर्स्ट से वर्स्ट कंडीशन आ गई उसमें हमें अपना रिजल्ट बहुत अच्छा प्रोड्यूस करना है। तो यही पेंडेमिक की सिचुएशन है और इसमें हमारे पास सफिशिएंट टाइम है, तो हमें इन चीज़ों को ध्यान रखना चाहिए। अब मैं थोड़ा सा स्टूडेंट को ये गाइड करूँगा कि उन्हें अपनी पढ़ाई किस तरह से करनी चाहिए। तो मेरी एडवाइस यह है कि आप अपना पढ़ाई जब घर पे करते हैं तो थ्री घंटे के स्लॉट में रखें। तीन घंटे का आपका एग्ज़ाम का ड्यूरेशन होता है। कई स्टूडेंट को देखता हूँ कि एक घंटा पढ़ने के बाद, डेढ़ घंटा पढ़ने के बाद उनको ब्रेक की रिक्वायरमेंट होती है। लेकिन मेरी उन लोगों को एडवाइस है, क्योंकि अपना जो NEET का एग्ज़ाम होता है जो हम लिखने जा रहे हैं वो भी थ्री आवर्स का होता है और हमें अपनी एफिशिएंसी थ्री आवर्स में शो करनी होती है, मैक्सिमम एफिशिएंसी। तो हम अपनी डेली लाइफ में थ्री आवर्स का ड्यूरेशन की एक सीटिंग बना लें तो वो हमारे लिए बहुत अच्छा होगा। और थ्री आवर्स की सीटिंग में हमारे घर पर पढ़ाई को भी हमें बिल्कुल वैसे करना है कि हम हंड्रेड परसेंट अपना आउटपुट दे सकें। उस समय अपना कोई फ़ोन कॉल हमें रिसीव नहीं करना, हमें पानी पीने के लिए भी नहीं नहीं उठना है। और थ्री आवर्स पढ़ने के बाद फिर टू आवर्स का हमें ब्रेक लेना चाहिए, मिनिमम टू आवर्स का ब्रेक हमें लेना है। इस तरह से हमें पढ़ाई करनी चाहिए। देखिए, हमारा एक सपना है कि NEET में सिलेक्शन हो और हमें MBBS की सीट मिले, गवर्नमेंट सीट मिले, तो उसके लिए हमें पूरा जी जान अपनी लगानी पड़ेगी, खूब सारी पढ़ाई करनी पड़ेगी। लेकिन खूब सारी पढ़ाई के साथ साथ हमें अपनी हेल्थ का भी ध्यान रखना होगा, क्योंकि ये सबसे बड़ा टास्क होता है। बच्चे कई बार है ना स्टार्टिंग में मोटिवेट होकर खूब सारी पढ़ाई करने लग जाते हैं, अपनी बॉडी का ध्यान नहीं देते, बीमार हो जाते हैं और बीमार होते ही हमारे पाँच सात दिन ख़राब हो जाते हैं, उसका लॉस हम झेल नहीं सकते। तो मेरी एडवाइस ये है, पढ़ाई भी अपने रूटीन में चलती रहे और हमारा जो खेलकूद है वो भी रूटीन में चलता रहे, हमारी एक्सरसाइज रूटीन में रहे। तो मेरी हर स्टूडेंट को ये एडवाइस है कि अपनी एक्सरसाइज के लिए, अपनी योगा के लिए पंद्रह से मिनट डेली अपनी डेली लाइफ में जोड़ें।
और स्पोर्ट्स के लिए भी 15 से 20 मिनट का अपना टाइम रख सकते हैं जो डेली हमें यूज़ करना चाहिए। अब लेकिन स्पोर्ट्स में ये नहीं कि क्रिकेट खेलने चले जाओ, दो घंटे उसमें बिजी हो गए, दो घंटे हमारे ख़राब हो गए। स्पोर्ट्स ऐसा चूज़ करना है कि 10-15 मिनट में हमारा काम हो जाए। जैसे एक सबसे सिंपल मैं देता हूँ स्पोर्ट्स का नाम बैडमिंटन, वो आप खेल सकते हैं घर के बाहर ही, हॉस्टल के बाहर। अगर आप कोटा सिटी में रह रहे हैं तो हॉस्टल के बाहर, हॉस्टल में भी अच्छे अच्छे कैंपस होते हैं आजकल यहाँ, तो उनमें फैसिलिटी होती है। टेबल टेनिस की टेबल पर आप खेल सकते हैं, 10-15 मिनट में आपको 100% चार्ज हो जाओगे आप। तो ये बेसिकली चीज़ें हैं जिसका आपको ध्यान रखना है। मैंने कुछ पॉइंट और लिख रखे हैं जो बता रहा हूँ, ठीक है। ये हमारा हो गया। इसके अलावा अब देखिए यहाँ पार्ट टेस्ट हो गया, रिवीजन क्लासेस। मैंने आपको बताया अभी हमारा इलेवेंथ का कोर्स कंप्लीट हुआ है, अब आपको ट्वेल्थ में प्रमोट किया गया है। और इसमें जो है इलेवेंथ क्लास का हम ऑलमोस्ट अच्छी प्रिपरेशन कर चुके हैं। हमने थ्योरी पार्ट्स भी पढ़ लिया है, रिवीजन टेस्ट भी हो गए हैं। आपने देखा होगा कि आरपीटी वन टू थ्री हमने तीन पार्ट्स में टेस्ट कराए थे, फिर उनका कंबाइंड टेस्ट कराया था। तो इन सब चीज़ों को हम टेस्ट ले चुके हैं और मैं होप करता हूं कि आपने ये सब चीज़ें अच्छे ढंग से कर ली होगी, आपने ये सब चीज़ें अच्छे ढंग से कर ली होगी। और अब इलेवेंथ अगर अपने पास अच्छी हो गई है तो हम ट्वेल्थ में अच्छा फोकस कर सकते हैं। और फिजिक्स पॉइंट ऑफ व्यू से बता दूं कि फिजिक्स में 60% पार्ट NEET के पेपर में ट्वेल्थ क्लास का होता है और 40% पार्ट इलेवेंथ का होता है। अभी लास्ट ईयर तो करीब 70% पार्ट था ट्वेल्थ का और 30% पार्ट इलेवेंथ का था। बट इन एन एवरेज जो है 60-40 का रेशो होता है और इस चीज़ को हमें ध्यान रखना है। और कंपेरेटिवली अगर फिजिक्स में बात करें तो ट्वेल्थ का सिलेबस बहुत छोटा है, बहुत आसान है इलेवेंथ के कंपैरिजन में, तो आप बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हैं ट्वेल्थ पार्ट में। अब इसके अलावा हम बात करें KVPY exam, इन जनरल वो दिसंबर में होता है। हमने यहाँ टारगेट डेट दे रखी है थर्टीन दिसंबर आपके कोर्स एंड की, लेकिन ये डेट टेंटेटिव डेट है। टेंटेटिव डेट इसलिए है कि आज पेंडेमिक की सिचुएशन में हम कुछ भी सर्टेन नहीं कह सकते। We are flexible at the time of situation what we will do. तो for that we are very flexible कि हम इमीडिएटली चेंज कर देंगे जो हमें रिक्वायरमेंट होगी स्टूडेंट के बेनिफिट के लिए। तो जैसे मान लो टर्म वन का एग्ज़ाम हुआ बोर्ड का, बोर्ड ने दो टर्म में अभी एग्ज़ाम कराए ट्वेल्थ के, तो हमें उस हिसाब से अपनी सिचुएशन चेंज करनी पड़ेगी। आपको कुछ ब्रेक देना पड़ेगा क्लासेस के लिए, जो NEET की क्लासेज है उनके लिए ब्रेक देना पड़ेगा। तो इट मे बी पॉसिबल कि जो हमारी प्लानिंग की एंड डेट है वो थोड़ी सी शिफ्ट हो जाए। इसी तरह से किशोर वैज्ञानिक प्रोत्साहन योजना KVPY का एग्ज़ाम भी हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है और उसके लिए भी हमें प्रिपरेशन लीव स्टूडेंट को देनी पड़ती है।
इसके अलावा ट्वेल्थ बोर्ड एग्ज़ाम है, प्रिपरेशन एंड प्रैक्टिकल की फैसिलिटीज़ भी रेजोनेंस में होती है। इलेवेंथ में तो हमने बोर्ड पर ज़्यादा फोकस किया ही नहीं क्योंकि उसकी रिक्वायरमेंट नहीं थी, but twelfth point of view से अच्छा स्कोर करने के लिए, क्योंकि कई बार NEET के अलावा भी हमारे पास बहुत सारी लाइनें होती है, और मैं रिक्वेस्ट करूंगा जब गौरव सर आएंगे तो वो आपको, Dr. Gaurav Sir क्योंकि इनको बहुत अच्छी नॉलेज है, तो बाकी अलग-अलग लाइन NEET के अलावा भी हमारे लिए क्या-क्या ऑप्शंस होते हैं उनके बारे में आपको गाइड करेंगे। तो ट्वेल्थ बोर्ड के एग्ज़ाम के बेसिस पर भी कई यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन मिलता है, तो उसकी परसेंटेज हमें अच्छा सिक्योर करनी होती है। इसके अलावा हमारे पास रेगुलर एक डाउट क्लास का कंसेप्ट है और डाउट क्लास में बच्चा यहाँ आकर इंडिविजुअल अपने डाउट्स डिस्कस कर सकता है। जैसा कि अभी पैंडेमिक के टाइम तो ऑफलाइन ऑफलाइन थे ही नहीं, बहुत कम थे, तो आपको उन चीज़ों का आनंद नहीं आया, उन चीज़ों का आप बेनिफिट नहीं उठा पाए। लेकिन होप कि अब सारी सिचुएशन हमारी अंडर कंट्रोल है और 2022-23 में ऐसी कोई प्रॉब्लम हमें नहीं होगी, तो डाउट क्लास का आप अच्छा बेनिफिट उठा सकते हैं। और जैसे अभी लास्ट ईयर हम पेरेंट्स टीचर स्टूडेंट मीटिंग नहीं कर पाए थे, लेकिन अब ये कोशिश करेंगे अगर सारी सिचुएशन हमारे फेवर में रही, कोई प्रॉब्लम नहीं हुई, तो हम पेरेंट्स स्टूडेंट टीचर मीटिंग को भी रेगुलर बेसिस पर करते रहेंगे। और फिर भी अगर कोई लॉकडाउन वाली सिचुएशन हुई तो हम इसको जूम पर करेंगे, ऑनलाइन करेंगे। तो ऐसी कोई रेगुलर टच में स्टूडेंट्स के साथ, पेरेंट्स के साथ रहना ज़रूरी है। स्टूडेंट के साथ तो फिर भी हम रेगुलर टच में रहते हैं क्लास में, बट पेरेंट्स के साथ रेगुलर टच में नहीं हो पाते हैं, तो हमें उस चीज़ का ध्यान रखना है। इस रेजोनेंस आपको स्कूल और हॉस्टल की फैसिलिटी भी उसमें सपोर्ट करता है। स्कूल और हॉस्टल की फैसिलिटी आपको स्कूल्स वगैरह में एडमिशन में कोई दिक्कत आ रही है, डमी स्कूल जैसे एडमिशन लेते हैं, तो उन सब की हमारे पास लिस्ट होती है, वो आपको प्रोवाइड करा दी जाती है। अच्छे जो हॉस्टल हैं जिनकी रेपो अच्छी है, जहाँ से अच्छे बच्चे सेलेक्ट होते हैं, उन हॉस्टल्स के बारे में बता दिया जाता है, ठीक है। कुछ हॉस्टल कोटा सिटी में आज की तारीख में ऐसे भी चल रहे हैं जो एज ए पेरेंटिंग का भी ध्यान रखते हैं, आपका बच्चे ने कितना होमवर्क किया, बच्चा कहाँ जा रहा है, किस टाइम जा रहा है, तो इन सारी चीज़ों की डिटेल भी हम आपको प्रोवाइड करा देते हैं किस तरह के हॉस्टल हैं। नाउ कोर्स प्लानर, देखिए कोर्स प्लानर में मैं यहाँ स्लाइड ऑन कर दूंगा फिजिक्स की, तो आप देख सकते हैं फिजिक्स का कोर्स प्लानर ये स्टूडेंट में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। हालांकि बहुत जल्दी हम इसका कैलेंडर आपको दे देंगे जिसमें सारी चीज़ें होगी। हमने सारी प्री प्लान है, हमारी सारी प्लानिंग कि किस दिन को कौन सा टॉपिक पढ़ाया जाएगा, किस टेस्ट में क्या सिलेबस आएगा, ये सब हमारी प्लानिंग में रहता है। जैसे फिजिक्स की प्लानिंग की बात करूँ, हमारा कोर्स ये फर्स्ट फेब से स्टार्ट हो रहा है और तब से हम यहाँ पर ठीक है, ज्योमेट्रिकल ऑप्टिक्स पहला टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं, आप ये देख सकते हैं। ठीक है, इसी तरह से ये सॉन प्लानिंग है हमारी, आप इसको विजुलाइज कर लें। अभी हमारा कैलेंडर ज़रूर प्रिपेयर नहीं हुआ है, कैलेंडर में टेस्ट डेट्स, वैसे टेस्ट डेट यहाँ भी आ रही है थर्ड अप्रैल 22 आप देख रहे हैं, ये टेस्ट की डेट ही है। तो इस तरह से टेस्ट का सिलेबस भी आपके सामने लिख रहा है। चौबीस ट्वेंटी फोर्थ अप्रैल को हमारा फर्स्ट टेस्ट है, ज्योमेट्रिकल ऑप्टिक्स, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स, उसका सिलेबस पूरा मेंशन है। तो ये सारी प्रॉपर प्लानिंग होती है पूरी स्टार्टिंग में ही, और इसके अकॉर्डिंग हम काम करते हैं। तो अब मैं थोड़ा सा चाहूँगा हमारे senior most faculty members chemistry में Manoj sir, और मनोज सर के बारे में एक चीज़ कहूँगा, बच्चों में बहुत फेमस हैं, बिल्कुल बच्चों में एक एक बच्चे का पूरा ध्यान रखते हैं, कितना ही स्लो बच्चा हो उसको पूरा, जब तक उसको समझ में नहीं आता ना, आगे क्लास में नहीं बढ़ते हैं। तो बच्चों में बहुत ही फेवरेट सर हैं Manoj sir. Welcome to Manoj sir.
Thanks PG sir. My dear students and respected parents, हम आज आपसे बहुत इंपॉर्टेंट बात करना चाहेंगे। सबसे पहले ज़रूरी है कि बच्चे को अपने रूम पर किस प्रकार से स्टडी करनी है, वहाँ का एनवायरनमेंट कैसा होना चाहिए। तो सबसे पहले तो अपने को ये देखना है कि रूम का एनवायरनमेंट बिल्कुल स्टडी के अनुकूल होना चाहिए। आपके रूम में कुछ इस तरह का स्लोगन होना चाहिए कि मुझे NEET में फर्स्ट रैंक लाना है। कुछ मोटिवेशनल स्लोगन हो कि मैं क्या कर रहा हूँ, ताकि आपको बार-बार अपना एम याद आता रहे, राइट। दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट बच्चों, कुछ स्टूडेंट क्या करते हैं, जब किसी चैप्टर का रिवीजन करते हैं तो थ्योरी को बार-बार रिपीट करते रहते हैं, थ्योरी को बार-बार रिपीट करते रहते हैं। जबकि बच्चों मैं आपसे ये कहूँगा कि आपको थ्योरी केवल एक बार रीड करनी है, उसके बाद उससे रिलेटेड उस चैप्टर के आप बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व करें तो आपके ऑटोमेटिक कंसेप्ट्स क्लियर हो जाएंगे। अगली इंपॉर्टेंट बात यह है बच्चों कि आपको कोई ज़्यादा बुक्स रेफर नहीं करनी, आपको केवल और केवल रेजोनेंस का स्टडी मटेरियल साल में दो से तीन बार मिनिमम सॉल्व करना है और एक-एक क्वेश्चन को कंसेप्चुअली सॉल्व करना है, ताकि आपके कंसेप्ट बिल्डअप हो जाएं। क्योंकि हमने जो शीट डिजाइन की गई है इस प्रकार से डिजाइन की गई है बच्चों कि उसके अंदर सारे टॉपिक से रिलेटेड एवरी टाइप के क्वेश्चंस कवर्ड हो जाते हैं, राइट। दूसरी इंपॉर्टेंट बात बच्चों, आपको अपने रूम पर कम से कम seven to eight hours minimum study करना है। अब ये किस प्रकार से करना है बच्चों, मैं तो आपसे कहूँगा कि आपके पास चार सब्जेक्ट हैं, physics, chemistry, zoology and botany. तो आपको सबसे पहले क्या करना है, जब भी आप स्टडी करने बैठें एक सब्जेक्ट को आपको कंप्लीट करना है और आपको टाइम ड्यूरेशन बच्चों मिनिमम टू आवर्स मैनेज करना है। यानी आप कसम खा के बैठे बच्चों कि जब भी आप बैठेंगे दो घंटे के पहले नहीं उठेंगे और एक सब्जेक्ट को कंप्लीट करके ही उठेंगे। तो इस प्रकार आप पूरे दिन के अंदर चार सीटिंग लेंगे तो आपके चारों सब्जेक्ट डेली के डेली कवर हो जाएंगे। नहीं तो क्या होता है बच्चों, हम अधिकतर क्या देखते हैं, कोई भी स्टूडेंट पर डे दो सब्जेक्ट ही कवर कर पाता है और तीसरा सब्जेक्ट क्या हो जाता है उसका पीछे रह जाता है। और इस प्रकार धीरे-धीरे आपके पास एक बहुत सारा बैकअप तैयार हो जाता है, फिर उसको कवर कर पाना आपके लिए बहुत मुश्किल हो जाता है। ठीक है, उसके बाद देखिए बच्चों अगली इंपॉर्टेंट बात क्या है, आप रेगुलर रेजोनेंस के नोटिस बोर्ड पर विजिट करें और देखें कि कहाँ क्या न्यू अपडेट है। ठीक है, और सबसे इंपॉर्टेंट बात, आपको अपना ये डिसाइड करना है कि आज के दिन का मेरा मेन टारगेट क्या है, मेरी प्रायोरिटी क्या है, आज मेरा टाइम टेबल क्या है, ये आपको डिसाइड करके रखना है। देखिए बच्चों अगली इंपॉर्टेंट बात, जनरली हम क्या देखते हैं बच्चों, हम 15 डेज में एवरी 14 डेज के बाद आपका संडे को टेस्ट होता है, हम टेस्ट देते हैं, आ जाते हैं, फिर अगला टेस्ट आ जाता है उसको दे देते हैं और फिर ये रूटीन अपना पूरा साल भर चलता रहता है। मैं कहूँगा बच्चों सबसे इम्पोर्टेंट बात है कि आप टेस्ट पेपर दे करके आने के बाद टेस्ट का एनालिसिस जरूर करें और एनालिसिस में हर क्वेश्चन जो आपका रॉन्ग हुआ है उसके सामने एक पेपर पर मतलब ये मेंशन करें कि क्या रीजन है आपका क्यों रॉन्ग हुआ है। आपने सिली मिस्टेक की है, आपने क्वेश्चन को प्रॉपरली रीड नहीं किया, आपने देखा कि आंसर सेकंड है लेकिन ओ एम आर शीट में आपने थर्ड भरा। आप बहुत सारे क्वेश्चन इस टाइप के मिस्टेक होते हैं, नॉट करेक्ट, इनकरेक्ट, तो इस टाइप की क्वेश्चन आए तो वहां पर आप अंडरलाइन कर लें। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। इससे क्या होगा बच्चों, धीरे धीरे आपका नेगेटिव मार्किंग वाला पोर्शन कंट्रोल होता जाएगा और कंट्रोल होता जाएगा तो आपकी रैंक में इंप्रूवमेंट आता चला जाएगा। अगली इंपॉर्टेंट बात बच्चों, हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट है टाइम। टाइम को हमें बहुत अच्छे से मैनेज करना है। बच्चों टाइम से रिलेटेड मुझे दो लाइन याद आ रही है। वक्त, वक्त आएगा वक्त जाएगा, अपना वक्त संभाल कर रखना, वक्त बेवक्त काम आएगा। यानी बच्चों आज आपने अगर वक्त का सही सदुपयोग कर लिया तो जीवन में आपके वह कहीं ना कहीं जरूर काम आएगा। ठीक है, अब देखिए बच्चों, इसके बाद हम एकेडमिक प्लानर पर आते हैं कि हम आपको साल में आ, किस प्रकार से हमारी क्या प्लानिंग होगी, पहला चैप्टर कौन सा लेंगे, उसके बाद कौन सा लेंगे। तो उसके लिए देखिए आप, सबसे पहले हम केमिस्ट्री में चैप्टर स्टार्ट करेंगे सॉल्यूशन एंड कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी। उसका पूरा आपने देखा डेट वाइज पूरा कैलेंडर बना हुआ है। उसके बाद नेक्स्ट चैप्टर अपना स्टार्ट होगा कोऑर्डिनेशन कंपाउंड। बाकी के चैप्टर्स भी आप देख सकते हैं, पूरा कोर्स प्लानर आपके सामने है। राइट बच्चों, तो पूरी प्लानिंग आपको ये पूरे साल का कैलेंडर आपके सामने रहेगा। हम क्लास के अंदर रेगुलरली डीपीपी डिस्कस करेंगे, शीट डिस्कस करेंगे और हम आपसे बच्चों एक बहुत इंपॉर्टेंट उम्मीद करते हैं कि जो टास्क आपको दिया जा रहा है डेली के डेली आपको डीपीपी और शीट के अंदर नंबर ऑफ क्वेश्चंस में क्लास के अंदर टिक करवाता हूं कि ये क्वेश्चंस आपको सॉल्व करने हैं, तो वो आपको डेली के डेली उस वर्क को पूरा करना है। अगर आप फैकल्टीज के द्वारा दी गई इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करते हैं तो NEET में आपके सिलेक्शन को कोई नहीं रोक सकता। अब मैं हमारे Dr. Gaurav Gupta Sir को इनवाइट करता हूं, वो आपको बहुत सारी इंपॉर्टेंट बातें बताएंगे। आइए sir, most welcome sir.
Thank you sir. तो जैसा अब तक आपने दो सीनियर फैकल्टीज से पूरी नॉलेज ले ली, पूरी गाइडेंस ले ली, उन्होंने आपको वो बारीक बारीक पॉइंट बता दिए कि आपको किस तरीके से पढ़ना चाहिए और आपको ये भी बता दिया कि हमें कैसे प्लानिंग बनानी चाहिए। इससे आपको इतनी सी बात समझ आनी चाहिए कि सिर्फ क्लासरूम स्टडी सफिशिएंट नहीं होती, या फिर मैं बोलूँ सिर्फ सेल्फ स्टडी सफिशिएंट नहीं होती, दोनों इक्वली वेटेज रखती है कि आपको क्लासरूम में कैसे पढ़ना है। वो हमारा पार्ट है कि हम आपको क्लासरूम में कैसे पढ़ाएंगे, उसका पूरा प्लानिंग आपके पास शो की गई आपको, और एकेडमिक कैलेंडर के फॉर्म में भी आपको मिल जाएगी, जैसे कि आपको लास्ट ईयर भी मिली थी और हर साल रेजोनेंस में मिलती है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि आप क्लासरूम स्टडीज़ के साथ में अपनी सेल्फ स्टडी का बैलेंस बना सकते हैं या नहीं बना सकते हैं, और अगर आप नहीं बना सकते हैं तो उसके लिए भी हम आपके लिए बैलेंस बना के देंगे एक कॉमन टेम्पलेट कि आप, जैसे सर ने आपको बताया था, मनोज सर ने आपको बताया कि सिक्स टू एट आवर्स आपको घर पे पढ़ना है, PG Sir ने आपको बताया कि आपको क्या-क्या गलतियां नहीं करनी है, कितनी ड्यूरेशन की आपको एटलीस्ट सिटिंग देनी है। तो ये सब क्या है, ये सब वो पॉइंट्स हैं जो मे बी सब लोग कर लेते हैं, बट अगर आप नहीं कर पा रहे हैं, अगर आप कंफ्यूज हैं, आप अपना प्लानर खुद से नहीं बना सकते, तो आप एटलीस्ट एक रेफरेंस के लिए सर की बातें सुन सकते हैं, इस सेशन को आप यूटिलाइज कर सकते हैं, या ओवरऑल पूरे साल में आप अपना प्लानर अपने टीचर से डिस्कस करके बना सकते हैं। तो अब मैं इस डिटेल में फिर से नहीं जाऊंगा कि, अ, बायो में क्या सेगमेंट स्टार्ट होगा, जूलॉजी में क्या स्टार्ट होगा, बॉटनी में क्या स्टार्ट होगा, वो आपको कैलेंडर के फॉर्म में ऑलरेडी मिल जाएगा। अब यहाँ आप स्क्रीन पे देख सकते हैं कि आपके पास जो सिलेबस है वो फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, केमिस्ट्री में आपके पास में दो पार्ट होते हैं, like physical chemistry, organic chemistry, और आप देख सकते हैं बायो में आपके पास दो पार्ट होते हैं, जूलॉजी और बॉटनी। इस तरीके से आपका एक ओवरऑल सिलेबस जो डिवाइड हो जाता है वो पांच स्ट्रीम में डिवाइड हो जाता है। बट मोटा मोटा अगर हम बोलते हैं तो तीन स्ट्रीम आपके पास, एक फिजिक्स है, एक केमिस्ट्री, एक बायोलॉजी है। तो मैं अब बायोलॉजी पर्सपेक्टिव से आपकी बात करूं तो देखो जूलॉजी और बॉटनी तो सेगमेंट हम डिवाइड कर लेते हैं कि I am teaching zoology and someone else is या PNG sir is teaching botany या someone else is teaching botany. But actually जो हम बात कर रहे हैं वो बात कर रहे हैं लाइफ साइंस की। मैं हमेशा बोलता हूं लाइव क्लास में भी, सेशन में भी, वेबिनार्स में भी, इन पर्सन इंटरेक्शंस में भी कि नेचर जो है पूरी साइंस से चलती है और साइंस के दो पार्ट होते हैं, ठीक है। एक होता है मैकेनिकल साइंस या मशीन साइंस जिसको हम बोलते हैं नॉन लिविंग साइंस, एक होती है नेचर की साइंस जिसको हम बोलते हैं लाइफ साइंस। तो यहां पर क्या होता है कि पीएमटी में जो आपको पूछा जाता है वो पूरी साइंस आती है। एक होती है लाइफ साइंस जिसमें जूलॉजी और बॉटनी में हम डिवाइड कर लेते हैं, एक होती है नॉन लिविंग या मशीन साइंस जिसको हम फिजिक्स और केमिस्ट्री में डिवाइड कर लेते हैं। तो बायोलॉजी की अगर हम बात करते हैं, लाइफ साइंस की हम बात करते हैं, तो देखो क्लियर सा फंडा है कि आपको पढ़ना कैसे है, या आपको पहली बात तो आपको पढ़ना क्यों है वो हमें क्लियर हो गया कि हमारा जो प्राइमरी टारगेट है वो है NEET, और इवन हमारा प्राइमरी टारगेट अब हो जाना चाहिए because we are starting so much early, तो हमारा टारगेट हो जाना चाहिए कि हम NEET में एक सिंगल डिजिट रैंक लाकर दिखाएं, हम अंडर 10 अंडर 50 एटलीस्ट रैंक ला करके दिखाएं, ठीक है। अब हम बात करते हैं बायो को पढ़ना कैसे है। देखो जब आप इलेवेंथ में थे तब मैंने खुद ने आपको पढ़ाया और मैं हमेशा ये बोलता था कि एटलीस्ट आपको चीजों का बेसिक पता होना चाहिए कि कोई भी चीज आप क्यों पढ़ रहे हो। तो पूरी इलेवेंथ में जो हमने पढ़ाई की वो किस हिसाब से पढ़ाई की कि आपके पास एक वर्ड आया, जैसे आपके पास एक कॉमन एग्जांपल है, मैं वर्ड यूज करता हूं आर्थ्रोपोड। तो आर्थ्रोपोड का मतलब आपको समझ में आना चाहिए, आर्थर मतलब जॉइंट होता है, पोड्स मतलब पैर होते हैं या लिम्स होते हैं। तो हमने ये बोल दिया कि जॉइंटेड लिम्स मिलेंगे, तो फाइलम का नाम हमने आर्थ्रोपोड रख दिया। This will be the breakdown. तो ऐसा हमने बेसिक बिल्डअप करके पढ़ा है और यही मेथड हम आगे रखने वाले हैं। बट अगर आपको बायो पढ़नी है तो अब मैं ही आपको ये बोलूंगा कि हमें NEET ओरिएंटेड अगर पढ़ाई हम कर रहे हैं तो हम कैसे पढ़ेंगे। हम क्लासरूम में वो हर बेसिक कवर करेंगे। आई एम नॉट सेइंग कि हम पूरी दुनिया कवर कर लेंगे, ठीक है। I will be not teaching you MBBS कि मैंने क्या पढ़ाया, मुझे क्या क्या आता है। आपके NEET में क्या एसेंशियल है हम वो पढ़ेंगे, और उस कंटेंट को समझने के लिए जो हमें इंफॉर्मेशन चाहिएगी, थोड़ी सी हेयर एंड there information हो सकती है, मे बी वो क्वेश्चन के फॉर्म में एग्जाम में नहीं आएंगी, पर एग्जाम में जो आपके कंटेंट आने वाला है उसको पूरी तरीके से समझने के लिए वो एसेंशियल है, तो हम वो कवर करेंगे। प्लस आपके जब कोई टॉपिक, जैसे सपोज एक टॉपिक आपका रिप्रोडक्शन इन ऑर्गेनिज्म क्लास में रन कर रहा है, अब जब वो टॉपिक आपका मेरे अकॉर्डिंग खत्म हो जाता है कि मैंने कह दिया कि आज ये टॉपिक फाइनली वाइंड अप हो गया, आप क्वेश्चन प्रैक्टिस साथ के साथ कर सकते हैं। उसी के साथ बिकॉज हमें ये पता है कि NEET का 99% पेपर फिलहाल 2-3 साल से एनसीईआरटी ओरिएंटेड आता है। ऐसा नहीं है कि लेवल उसका कम या ज्यादा है, I am saying NCERT की लाइन से पेपर आता है। तो उस एनसीईआरटी को आपको घर पे तो पढ़ना है ही, ये तो बाय डिफॉल्ट है, ये तो रूल है NEET की प्रिपरेशन अगर आप कर रहे हो। बट उसी एनसीईआरटी को जब अपना सिलेबस मेरे अकॉर्डिंग या किसी भी टीचर के अकॉर्डिंग क्लास में खत्म हो जाएगा तो हम उसी एनसीईआरटी को क्लास में डिस्कस करेंगे। जैसे कि अगर मैंने आपको एनसीईआरटी पूरी रीड करके बताई, आपके कुछ डाउट्स हैं आप पूछ सकते हैं, मैं उस एनसीईआरटी से डिस्कशन आपके क्वेश्चन के फॉर्म में कर सकता हूं। तो इस तरीके से हम पूरे साल पढ़ने वाले हैं।
हम एकेडमिक कंटेंट पूरा रेजोनेंस का कवर करेंगे, प्लस क्लास के नोट्स कवर करेंगे, और जो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है एनसीईआरटी, उसको भी हम क्लास में ही कवर करेंगे। अब देखो, ये तो बात हो गई कि हम कैसे पढ़ने वाले हैं, क्या पढ़ने वाले हैं, कोर्स किस तरीके से रन करेगा, कब स्टार्ट होगा, कब एंड होगा, टेंटेटिव, वो हमने बात कर ली। अब कुछ इंपॉर्टेंट बात ये करते हैं, जैसे PG Sir ने आपको ये कहा था कि कुछ और एग्जाम्स भी होते हैं, तो देखो कभी भी मैं स्टूडेंट्स को भी बोलूंगा ये बात, इवन मैं पेरेंट्स को भी ये बात बोलता हूँ, कभी भी ये मत सोचना हमारा तो बस इतना सा टारगेट है। देखो बस इतना सा टारगेट है ना, तो कभी भी वो बस, बस इतना सा आपको पूरा पूरा नहीं मिलता है और मिलेगा भी नहीं। अगर अपनी सोच छोटी रखोगे ना तो लाइफ में हमेशा हर चीज छोटी मिलेगी, हो सकता है नहीं भी मिलेगी। क्योंकि देखो मेडिकल जितना ब्राइट फील्ड है, जितना आ, मतलब आपको फ्यूचर में ग्रोथ देता है ना, उतना ही ड्रॉबैक इसका यह है कि आप देख सकते हो कि कई लोग इवन कितने टाइम तक रिपीट करते रहते हैं। ये मैं बहुत वर्स्ट पार्ट और बहुत ही नर्व पार्ट आपको बता रहा हूं, कितने टाइम तक रिपीट करते रहते हैं बट फिर भी सेलेक्ट नहीं हो पाते। प्रॉब्लम क्या रहती है, हमें यह नहीं पता होता है कि हमारा टारगेट इतना सा ही है या फिर हमारा टारगेट कुछ और बड़ा हो सकता था। सबसे बड़ी गलती हम ट्वेल्थ क्लास में होने के बाद ये करते हैं, हमें तो बस बोर्ड पे फोकस करना है और हमें बस NEET पे फोकस करना है, इसके अलावा हमें कुछ नहीं करना। एक बात बताओ, जब जो सेम कंटेंट है उसी कंटेंट को पढ़ के तुम्हारे NEET में रैंक वन आ सकती है, उसी कंटेंट को पढ़ के तुम बोर्ड में रैंक वन ला सकते हो, और उसी कंटेंट को पढ़ के आप एक कंपटीशन फेस कर सकते हो जिसे हम कहते हैं ओलंपियाड, जिसे हम कहते हैं KVPY, या जिन्हें हम कहते हैं और दूसरे ऐसे मेडल ओरिएंटेड एग्जाम्स जिसमें एक सब्जेक्ट या स्ट्रीम का एग्जाम होता है और आप ऑल इंडिया लेवल पे कंपीट करते हो। बायो ओलंपियाड की मैं बात करूं तो एक ऐसा एग्जाम है जिसे सिर्फ बायो परस्यू करने वाले स्टूडेंट नहीं देते, कोई भी साइंस परस्यू करने वाला student, even you are having mathematics, आप बायो ओलंपियाड के लिए Apply कर सकते हो। एक एग्जाम्पल है बायो ओलंपियाड, हर स्ट्रीम का ओलंपियाड होता है। KVPY कॉमन एग्जाम है, सबके लिए होता है। जो IIT के लिए प्रिपेयर कर रहा है वो भी वो एग्जाम देता है, NEET के लिए प्रिपेयर कर रहा है वो भी वो एग्जाम देता है। बेनिफिट क्या है उन एग्जाम के? फर्स्ट ऑफ ऑल तो आपको ये पता लगता है, देखो एक बात बताओ, जो इंसान हिंदुस्तान में रह के बायो ओलंपियाड दे रहा है, आपको क्या लगता है वो बायो नहीं पढ़ रहा होगा? डेफिनेटली बायो पढ़ रहा होगा। और जो बायो पढ़ रहा होगा 99.9% वो NEET के लिए भी टारगेट कर रहा होगा। अब कोई ऐसा पर्सन है जो बायो ओलंपियाड में गोल्ड मेडल लेकर आ रहा है या बायो ओलंपियाड में बहुत अच्छा स्कोर कर रहा है, आपको नहीं लगता कि वो NEET में आपको उससे भी तगड़ा कॉम्पिटिशन देगा? बिकॉज ऑब्वियस सी बात है वो NEET में तो फाइट कर ही रहा है ना। तो ये जो सारे एग्जाम्स हैं जो हमेशा मैं स्टूडेंट्स को गाइड करता हूं, इसलिए नहीं करता हूं कि आप अपने टारगेट से भटक जाओगे। आपकी टारगेट की प्रैक्टिस कितनी ज्यादा अच्छी है आप इस लेवल पे जाके टेस्ट कर पाते हो। अगेन इसका मतलब ये भी नहीं है कि जो ओलंपियाड नहीं देता वो सेलेक्ट नहीं होता। मैंने खुद ने ओलंपियाड नहीं दिया बट मैं सेलेक्ट हुआ। मैं मेरा एग्जाम्पल ले रहा हूं, मेरे टाइम पे ओलंपियाड इतना होता ही नहीं था, या इतना उसका कुछ कल्चर ही नहीं था, आप जानते ही नहीं थे कि ओलंपियाड थी कोई चीज एग्जिस्ट करती है। ठीक है, मैंने इलेवन ट्वेल्थ में कोचिंग भी नहीं की थी, तो ये मैं कह रहा हूं। बट अब जो कंपटीशन का टाइम है उस समय हर कोई एक बहुत ही कॉम्पिटिटिव सिनेरियो में रन कर रहा है। और कॉम्पिटिटिव सिनेरियो का मतलब ये कि आपको ये पता होना चाहिए कि आपके कॉम्पिटिटर क्या कर रहे हैं, उनका लेवल क्या है और आपको उनको किस तरीके से फेस करना है और किस तरीके से बीट करना है।
इसीलिए आपको हर वो काम करना चाहिए जो आपके कंटेंट से रिलेटेड है, आपका जो टारगेट है उसी पे उसका रास्ता आता है और उसी रास्ते पर उसी कंटेंट को पढ़ के आप एग्जाम फाइट कर सकते हो। बिकॉज अल्टीमेटली आपका जो एक सोल कंपटीशन है दैट इज NEET, उसमें तो सब फाइट करने वाले हैं। तो इसीलिए अपने कंटेंट को, फिजिक्स हो, केमिस्ट्री हो, बायो हो, कभी भी एक सबसे कॉमन थॉट जिसको मैं बोलता हूं कि सबसे घटिया थॉट होती है, बायो तो रट रट के काम चल जाता है। ट्रस्ट मी, अगर मैं आपको एक पैराग्राफ दे दूं कि आप इसको रट लो और मैं कह दूं आप उसको एज इट इज कॉपी में लिख दो, आप नहीं लिख सकते। आप कॉमा की गलती कर दोगे, आप फुल स्टॉप की गलती कर दोगे, आप स्पेलिंग की गलती कर दोगे, पर आप गलती करोगे। जब आप एक पैराग्राफ नहीं लिख सकते रट के, तो आपको क्या लगता है आप साइंस, जिसमें नॉन लिविंग साइंस और लिविंग साइंस सब कुछ आता है, आप रट के स्कोर कर लोगे? कभी भी किसी भी ऑल इंडिया टॉपर से मिलना आप, या कभी भी आप किसी ऐसे स्कॉलर स्टूडेंट से मिलना जो कि ये कहता हो कि मतलब जिसने अच्छा स्कोर किया हो, वो कभी भी ये नहीं बोलेगा कि यार मैंने ये रट लिया था, मैंने वो रट लिया था, उसको हर चीज का लॉजिक पता होगा। अब देखो ऑब्वियस सी बात है, मैं बोलता हूं कि मुझे लाइफ साइंस में बहुत कुछ पता है, ठीक है, मैं थोड़ा सा मेरी बैकग्राउंड के बारे में बात करूंगा। वैसे तुम सब लोग ऑलरेडी जानते हैं कि मैं क्या, कहां से आया हूं, या मेरा बैकग्राउंड क्या है, अकेडमिक क्वालिफिकेशन क्या है, क्या मेरी अचीवमेंट है। तो आज के सेशन में तो मैं अपने आप को प्रेजेंट नहीं कर रहा, वो तुम मेरी प्रोफाइल में डिस्प्ले में वैसे भी देख लोगे। बट मैं ये बात करूं तो जब मैंने NEET दिया था ना, NEET से पहले मेरे पास हर सवाल का जवाब ये होता था कि मैं कोई भी टॉपिक पढ़ रहा हूं, कोई भी कंटेंट पढ़ रहा हूं, तो उसका मतलब क्या है, क्यों वो मेरी बुक में दिया हुआ है, या क्यों उसका मतलब है, या क्या इसका सिग्निफिकेंस है कि क्यों वो सिलेबस में ऐड किया गया है, ये भी मुझे पता होता था। बट ऑब्वियस सी बात है, जब 10 दिन बाद मेरा एग्जाम है तब तो मैं फोकस उस चीज पे करूंगा ना कि अब इसमें क्या आने वाला है, उसे कहते हैं रिविजन। बट जब आप पहली बार पढ़ रहे हो, जब आप अपनी कंटेंट को बिल्डअप कर रहे हो, तब एटलीस्ट इतना पढ़ो, तब रटने की टेंडेंसी हटा दो। मेरी क्लास में मैं हमेशा कहता हूं कि बायो से ज्यादा समझने वाला सब्जेक्ट कोई नहीं है। जितना आप बायो को अंडरस्टैंड कर सकते हो उतना मैं आपको गारंटी दे सकता हूं आप किसी और सब्जेक्ट को कर ही नहीं सकते, क्योंकि किसी में इतना कंटेंट ही नहीं है। आपको मैं खुद 2013 से लेकर 18 तक आई आई वॉज टीचिंग फिजिक्स, ठीक है। और थोड़ा सा मैं NEET में मेरे बारे में बताऊं तो NEET में मेरा स्कोर 2013 में 180 आउट ऑफ 180 था एंड केमिस्ट्री में 175 आउट ऑफ 180 था। तो ये मेरा स्कोर था। तो यहां से आपको ये समझ में आ सकती है बात कि फिजिक्स केमिस्ट्री मेरी कितनी स्ट्रांग थी, इवन है, ठीक है। बट फिर भी मैं आपको कह रहा हूं कि जितना टोटल सिलेबस आपका फिजिक्स केमिस्ट्री में नहीं होगा ना, उससे 10 टाइम्स ज्यादा सिलेबस और कंटेंट आपके पास बायो में है। और इतना कुछ समझने के लिए है। और अगर एक बार आपने ये मेंटालिटी हटा दी कि मैं बायो को याद कर लूंगा और आपने समझना स्टार्ट कर दिया ना, एक बार अगर आपको टॉपिक की सोल पता लग गई, उसके बाद उसको याद करना, मेमोराइज करना, जो आप चाहो फोटो मेमोरी, ऑडियो मेमोरी, वो सब बनाना बहुत आसान हो जाएगा, ठीक है। तो इसीलिए मैं कह रहा हूं कि हैबिट डालो अपने कंटेंट को समझने की तीनों सब्जेक्ट में, स्पेशली बायो में, बिकॉज जितना लंबा सिलेबस बायो का है ना, उसको आप पूरे तरीके से याद नहीं रख सकते। क्यों 360 आउट ऑफ 360 नहीं आते बायो में? सबसे बड़ा रीजन यही है कि हमें टेंडेंसी रखते हैं कि हम याद कर लेंगे।
हमेशा हर चीज याद नहीं रहती, लॉजिक पता होगा तो ऑप्शन देख के भी आंसर ढूंढ लोगे कि हाँ इसका ये पॉसिबल आंसर है, ये दो तो हो ही नहीं सकते, तो डेफिनेटली ये आंसर होगा। तो ये जो लॉजिक है ये हम अप्लाई कर सकते हैं। तो ये पूरा का पूरा कंटेंट था और यही मैं मैसेज पेरेंट्स को, स्टूडेंट को देना चाहूंगा कि कभी भी अपने आप को अंडरएस्टिमेट मत करना कि मैं नहीं कर सकता। पहली बात तो दिमाग से हटा दो कि मैं नहीं कर सकता, क्योंकि जो सिलेक्शन होता है ना वो उन लोगों का भी होता है जो दिवाली के बाद क्रैश कोर्स में पढ़ाई करते हैं, स्कूल से उठ के आते हैं, क्रैश कोर्स में पढ़ाई करते हैं और NEET में सेलेक्ट हो जाते हैं और वो अच्छी रैंक पे सेलेक्ट हो जाते हैं। तो ये तो दिमाग से निकाल दो कि हम नहीं कर सकते, तुम सब कुछ कर सकते हो, ठीक है। और मैं पेरेंट्स को भी ये कहना चाहूंगा कि आप भी अपने बच्चे पे ट्रस्ट बना के रखो कि वो भी कर लेगा। रही बात प्रॉपर गाइडेंस की, सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि गाइडेंस देने के लिए हम हैं। और मैं पर्सनली मेरी बात करता हूं तो मैं तो स्टूडेंट्स के लिए कहता हूं कि मैं तो ट्वेंटी फोर बाय सेवन अवेलेबल हूं, मैं तो संडे के दिन भी ऑफिस में ही रहता हूं। इसीलिए कि अगर किसी का टेस्ट का डिस्कशन है, किसी का कोई और डिस्कशन है, किसी पेरेंट्स को मीटिंग करनी है, स्टूडेंट को पर्सन को डिस्कशन करना है, अकेडमिक हो, नॉन एकेडमिक हो, हेल्थ रिलेटेड हो, डिप्रेशन, आउट ऑफ फोकस, दुनिया भर के टॉपिक हो सकते हैं, सब मेरे पास आते हैं। और बिकॉज मैं सबको टाइम देता हूं और मैं तो दिन भर टाइम देना चाहता हूं। अगर आप मेरे पास जितना टाइम होता है और आप उसे लेते हो, definitely I will be available for you. Important चीज यह है कि आपको आपके एंड पे कंसिस्टेंसी बना के रखनी है। देखो कंसिस्टेंट एज अ स्टूडेंट आप क्या करोगे, आप बस कंसिस्टेंट रहोगे, आप ओबीडियंट रहोगे, आपको जो बता दिया, आपको जो कह दिया वो हंड्रेड परसेंट आप कर रहे हो, उसमें कोई इफेंट बट नहीं है। आप उसमें ये नहीं लगाओगे अच्छा ये तो ये गलत कह रहे हैं, ये तो ये सही कह रहे हैं, ये तो ऐसा कह रहे हैं, वो तो वैसा कह रहे हैं। हमेशा ट्रस्ट बिल्डअप करना सीखो, पहले अपने आप पे, फिर अपने टीचर पे। अगर डाउट रखोगे ना तो कभी कुछ नहीं कर पाओगे, बिकॉज डाउट में आप हमेशा कंफ्यूजन में ही रहोगे। और पेरेंट्स के लिए मैं यह कहना चाहता हूं कि आप चाहे आपका बच्चा आपके पास रह के पढ़ रहा हो या आप कोटा से बाहर रहते हो और आपने यहाँ पढ़ने के लिए भेजा हुआ हो तो पढ़ रहा हो, एटलीस्ट आप फैकल्टीज के टच में रहिए। आप मुझसे बात कर सकते हैं, आप मेरा नंबर ले लीजिए, आप उससे बात करिए, बाकी फैकल्टी से आप बात करिए। ये जस्ट ये पूछ लीजिए कि क्लास में कैसा परफॉर्म करता है, ये रूट रूटीन क्लास आता है और आता है तो क्लास में कैसे बिहेव करता है, क्लास में सोता रहता है, अटेंटिव रह के पढ़ता है। इवन मैं तो ये भी कहता हूँ, आप तो ये भी पूछ सकते हैं कि जनरली ये डाउट डिस्कशन करता है कि नहीं करता है, जिस समय डिस्कशन हो रहा होता है उस समय क्या कर रहा होता है। मतलब आपको ये पता होना चाहिए कि आपका स्टूडेंट यहाँ पे अगर है तो वो क्या कर रहा है, क्योंकि ऐसा नहीं होता कि कभी भी आपने कोचिंग में भेज दिया तो आप कोचिंग की रिस्पॉन्सिबिलिटी, डेफिनेटली वो मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, रेजोनेंस की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, बट जब तक जो पुश उसको आप दे सकते हो ना, वो पुश उसको एक साल या दो साल में मिला हुआ कोई भी पर्सन या कोई भी टीचर नहीं दे सकता। हम हमारा पार्ट बहुत अच्छे से करेंगे और कर रहे हैं और करते हमेशा करते रहेंगे, बट जो आपके साथ वो बड़ा हुआ है, आपके घर में वो रहा है, आगे ना पीछे, दिन में सुबह शाम वो आपसे बात करेगा और नहीं करता तो आप बात करिए, आपको पता होना चाहिए कि वो जिस समय क्या कर रहा है। मैं ये भी नहीं कह रहा कि बिल्कुल हिटलर की तरफ ट्वेंटी फोर बाई सेवन मॉनिटरिंग करो, बट आपको इतना पता होना चाहिए कि वो रूटीन में कर क्या रहा है। इससे स्टूडेंट को भी यह रहता है कि हाँ मैं मेरे पेरेंट्स से दूर नहीं हूं, मुझे मेरे मतलब मेरे बारे में उन्हें पता है, घर के बारे में भी उसे पता है। तो जो एक टच होता है ना, जो ये कहता है कि होम सिकनेस फील होती है, वो फैक्टर खत्म हो जाएगा। आपकी इनसिक्योरिटी खत्म हो जाएगी कि पता नहीं वहां पे पढ़ रहा होगा नहीं पढ़ रहा होगा, तबीयत ठीक होगी नहीं होगी। आप तो हर चीज़ का डिस्कशन करिए, आप मुझे फ़ोन करिए, बाकी फैकल्टीज को फ़ोन करिए, यहाँ पर रिसेप्शन पे फ़ोन करिए, यहाँ पे जो स्टूडेंट काउंसलिंग सेल है आप तो वहाँ पे कॉन्टैक्ट करिए। आप फ्रीक्वेंटली यहाँ विजिट करना चाहते हैं विजिट करिए, हर चीज आपके लिए अवेलेबल है। बस आपको जो मेंटेन करना है वो कंसिस्टेंटी, कंसिस्टेंसी, स्टूडेंट के लिए पढ़ाई में कंसिस्टेंसी, पेरेंट्स के लिए कम्युनिकेशन में consistency. Parent student teacher meeting करने का पर्पज ही यही होता है कि हम आपके टच में रहे और आपको पता रहे कि स्टूडेंट क्या कर रहा है। This is the only purpose, interaction करना। सबसे बड़ी जो की है वो है कम्युनिकेशन। आपस में रहेगा, टीचर स्टूडेंट के बीच में रहेगा, डाउट नहीं आएंगे। स्टूडेंट और क्लास के बीच में रहेगा, आपस में हेल्दी डिस्कशन होगा। टीचर और पेरेंट के बीच में रहेगा, एक्नॉलेजमेंट रहेगा कि स्टूडेंट क्लास में क्या कर रहा है और घर पे उसका क्या रिस्पॉन्स है। तो ये जो कम्युनिकेशन है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है और इसीलिए सेशन आपके लिए रिकॉर्ड भी हम कर रहे हैं, बिकॉज फिजिकल करना अभी सिचुएशन अलाउ नहीं कर रही है, तो हम रिकॉर्ड कर रहे हैं। रीजन यही है कि इस सेशन के थ्रू एटलीस्ट आपको हमारा विजन पता लग पाए, आपको थोड़ी गाइडेंस मिल पाए और आपके रिस्पॉन्सेज से हमें पता लग पाए कि आपकी और रिक्वायरमेंट क्या हो सकती है या क्या और इंप्लीमेंट हम करें। हमारी साइड से हम बेस्ट करते हैं, बट फिर भी स्कोप तो हमेशा होता है। तो definitely I will always welcome your suggestion. And अगर कोई भी पेरेंट मुझसे बात करना चाहेगा तो मैं यहाँ पे मैं बोल दूंगा कि आप टाइल में मेरा नंबर भी एक बार को डिस्प्ले कर देंगे, नाम आप सब मेरा जानते हैं और नंबर भी आप डिस्प्ले कर देंगे, आप वहां से मुझे डायरेक्टली कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो जैसे भी मैं अवेलेबल होता हूँ मैं आपको रिप्लाई भी करूंगा और मैं आपको कॉल बैक भी करूंगा, कोई प्रॉब्लम नहीं उसमें, आप कर सकते हैं। तो इसी के साथ अब सेशन को मैं बहुत ज़्यादा लंबा नहीं करूंगा, सेशन को वाइंड अप करते हुए बस मैं ये मैसेज देना चाहूंगा कि कोई भी चीज़ अगर आप कर रहे हो तो प्रॉपर प्लानिंग से करो। ये पीपीटी भी तो आपके सामने है तो प्लानिंग से बनी है ना। कोर्स प्लानर आपको देखा तो उसकी भी प्रॉपर प्लानिंग है ना कि किस दिन पे क्या लेक्चर होना चाहिए। ठीक है, डेविएशन हो जाता है, बट अगर आपके दिमाग में विजन क्लियर नहीं होगा ना, पाथ क्लियर नहीं होगा, तो आप कभी भी कहीं पहुंच नहीं सकते। गूगल मैप आपको रास्ता दिखा सकता है पर डेस्टिनेशन पे पहुंचा जाए कोई गारंटी नहीं हो सकता आपको आगे जाके गड्ढे में गिरा दे। तो जो प्लानिंग आप अपने लिए बनाओगे उससे बेटर कोई और आपके लिए नहीं कर सकता। टीचर उसको सुपरवाइज कर देंगे, इंप्रोवाइज कर देंगे, क्या गलत है क्या सही है वो बता देंगे, पर प्लानिंग आपको करनी है। तो प्लानिंग करो, अर्ली पढ़ाई स्टार्ट करिए ना तो अर्ली प्लानिंग भी बनाओ और उसके अकॉर्डिंग एग्जीक्यूट भी उसे करो और टिल NEET कंसिस्टेंटली एग्जीक्यूट करना। स्टार्टिंग में मोटिवेशन बहुत हाई रहता है, आसमान फाड़ देंगे, जमीन फाड़ देंगे, सब कर देंगे, बीच में सब कुछ फट जाता है। फिर होता क्या है, हम बहुत अच्छे से पढ़ाई शुरू करते हैं और बीच में जाके ऐसा ब्रेक आता है, आउट ऑफ फोकस हो गए, घूमने फिरने लग गए, दोस्त बन गए, नहीं तो अकेले डिप्रेशन में चले गए, मतलब कुछ भी होता रहता है। प्रॉब्लम क्या है, हम कंसिस्टेंट नहीं रहते और हम बात नहीं करते। दोनों ही चीजें आपको नहीं करनी है।
तो इसी के साथ अब इस सेशन को मैं वाइंड अप करना चाहूंगा and I would uh, thank you all for being with us and I I was I will always welcome the parent student. अगर किसी को भी मेरा टाइम चाहिए, रेजोनेंस में किसी भी फैकल्टी का टाइम चाहिए, हम आपके लिए हमेशा अवेलेबल है। और I would recommend कि आप ऑफलाइन क्लास को ज़्यादा प्रेफर करें। हमारे पास दोनों मोड है, बट फिर भी ऑफलाइन क्लास की जो फील और जो बात होती है ना, वो ऑनलाइन में उतना नहीं आ पाती, because again this lack of interaction. तो I wish you all the best. Myself Dr. Gaurav Gupta and I am signing off. Take care.